हेलो एर्वीवन वेलिगम टू माई चैनल लॉजिक पार्शाला क्लास 7 का हम चैप्टर नूम्बर 12 करें थी 12.2 एक्ससाइस के हमने दो क्वेशिंज कर लिए थे आज हम 3rd क्वेशिन करते हैं चलिए स्टार्ट करते हैं पहला क्वेशिन दिखे क्या है सब्ट्राइट करना है सब्ट्राइट करना है इसको माइनस 5y² फ्रॉम वाई स्कॉरर तो जिखे क्या मतलब है सब्ट्राइट करने का फ्रॉम को मतलब क्या होता है कि आपको माइनस 5y² सब्ट्राइट करना है y² में से आपको पहले y² लिखना होगा फिर ये लिखना होगा ठीक है तो फ्रॉम में आप confuse मत हो ना, जैसे equation है हमारे पास ये 5y² from y², ठीक है, इसका मतलब क्या होता है, इससे subtract करना है, इससे subtract करना है, तो हम क्या करेंगे, पहले हमें ये वालर term लिखना होता है, जो from के बाद लिखा होता है, पहले आपको उससे लिखना होता है, तो सबसे पहले हम क्या लिखें से हम bracket में कर देते हैं क्योंकि हमाइन पस यहां पर दो साइन आ रहे हैं कभी प्या करेंगे माइनस लिखेंगे ना अगर आपको दूसरा नमबर भी लिखना है कुछ भी लिखना हो तो आप क्या करिए bracket use करिए उसके बाद bracket open करेंगे तो minus minus प्लस हो जाएगा 5y square और 5 में इसे प्लस करेंगे तो यह जाएगा 6y square तो हमारा answer कितना जाएगा 6y square तो आपने कर किया from का मतलब होता है आपका जो पहला term लिखा होता है उसे minus करना होता है दूसरे term में से तो आपको from के बाद जो term लिखा है उसे पहले लिखना पड़ेगा उसके बाद minus लगाना होगा और then उसके बाद आपको पहला वाला term लिख देना है और उसके पाद आपको solve करके answer निकाल देना है इसी तरीके से दूसरा question हमाई पास किया है 6xy from minus 12xy तो पहले आपको ये term लिखना है ठीक है तो हम लिखते हैं minus 12xy उसके पाद subtract करना है तो minus लगाएंगे आप दीए 6xy के पास कोई sign नहीं तो अब उसे direct as it is लिख दीजिए bracket में करने की ज़रूरत नहीं होगी अगर एक से ज़्यादा term होंगे तो bracket use करना हम ज़रूर क्योंकि उससे sign बदल जाते है equal minus minus क्या हो जाएगा plus और answer में हमेशा minus लगता है तो यहाँ जाएगा 18xy तो answer क्या जाएगा हमारा 18xy ऐसे ही हम third करते है third question में हमें क्या दिया है a minus b from a plus b तो पहले यह वाला हमें term लिखना है तो हम लिखेंगे इस a plus b उसके बाद minus लगाना है आप जो same time में वो एक साथ कर दीजिए light up तो यहाँ पे minus यह आ जाएगा plus b और इधर b plus b आ जाएगा आप solve करेंगे a से यह तो cancel हो जाएगा और b और b मिलके कितना बन जाएगे 2 b बन जाएगे तो इस तरीके से answer कितना जाएगा 2 b आ जाएगा next है हमाई पास a bracket b minus 5 from b bracket 5 minus a तो from के बाद जो लिखा होता है उसे आपको पहले लिखना होता है तो हम इससे क्या लिखेंगे पहले लिखेंगे minus लगाएगे उसके बाद यह वाला term हम उसके बाद उतार देंगे इस तरीके से हमने क्या किया दोनों term हमने इस तरीके से लिख लिए उसके बाद क्या काम है हमारा bracket open करना है तो देखेंगे यहां पर दो चीज़ है ब्रेकिट के बाहर चो term लिखेंगे वो bracket के साथ multiply में है तो उसकी multiply कर दीज़ेए सिफ b है तो B जो होगा वो दोनों के साथ multiply होगा तो यह ध्यान रखना तो B की जिए 5 के साथ करेंगे तो 5 B आचाएगा और फिर minus है B की A के साथ करेंगे तो यह आचाएगा A B इसी तरीके सी यहाँ पर minus है और यहाँ पर B है तो B की A के साथ करेंगे तो A B अब देखिए यहाँ पर minus है यहाँ पर भी minus है तो दोनों के sign change हो जाए यह plus बन जाएगा और a की 5 के साथ multiply मन की कितना मन गया 5a अब like term तो एक साथ है b का तो है ही नहीं कोई term a b और a b के मलके देखिए यहाँ पर minus a b है minus a b minus minus plus तो कितना बन जाएगा यह minus 2ab उसके बाद plus 5a को hazard उतारी अब सारे unlike terms है तो unlike terms तो solve नहीं होंगे तो हमारा answer यही हो जाएगा तो बस हम क्या कर रहे है question में जो हमाँ बस from के बाद वाला term है उसे लिखते है फिर minus लगाते है उसके बाद पहला term लिखते है then इसके बाद bracket open करते है minus से क्या होता है हमेशा दूसरे bracket के sign change हो जाते है यह आप धियान रखेगा गलती होने के चंट सिर्फ यही होते है आपको यह वाले sign change करने होंगे उसके बाद आपको like terms एक साथ लिखने है और उसके बाद solve करना है इसका हम एक और part कर लेते हैं जो last part है सभी part देखेगे कि जिससे होंगे कोई अंतर नहीं है किसी part में आप देखे from के बाद यह पूरा number है तो हम इसे पूरे number को पहले उतार देंगे plus 3q square minus pq इस तरीके से एक bracket में कर दिया उसके बाद लगाना है minus minus के बाद जो यह पहला time में इससे उतारेंगे पूरे को तो आप bracket यूज करिए 4pq minus 5q square minus 3p square यह होगी हमारे पास उसके बाद देखे हमारे पास क्या है bracket open करना है तो first bracket तो as it is open हो चाहेगा क्योंकि उसके लिए तो कोई sign change नहीं होंगे minus pq second bracket देखे sign change होंगे पहला positive का 4pq है तो positive और minus मिलके minus बन जाएंगे तो क्यों 4q आ जाएगा दूसरा minus है इसका sign change इससे हो जाएगा क्योंकि minus और minus क्या होता है plus 5q square फिर से minus है minus minus मिलके क्या होता है plus 3p square आप like वाले terms एक साथ कर दीजिए तो 5p square पी square का term यह है इसे इसके साथ लिख देंगे next q square q square का term 3q square के साथ जाएगा 5q square next step pq वाले term pq वाले term को क्या कर दीजिए एक साथ कर दीजिए इस तरीके से कर दीजिए हमने उसके बाद यह दोनों plus के हैं तो यह हो जाएगा 8p square यह भी plus का है तो 8q square कि minus है यह भी minus है minus minus क्या होता है plus answer में मिलके minus हता है तो 5p q आ गया तो आप term solve नहींगे हमारा answer क्या हो तो देखे simple solution simple solution है पस क्या ध्यानक नहीं from अगर आपके उसमें है तो from के बाद जो भी जितने भी terms लिखे हैं वो सबको एक साथ करेंगे फिर subtract करना है minus लगाएंगे and then पहले वाली चीज़ को from के पहले वाले को पूरे को लिख देंगे उसके बाद क्या है minus से हमारे bracket open करते हैं तो sign change हो जाएंगे सबके आपको sign change करने जो plus का है वो minus का हो जाएगा जो minus का हो जाएगा उसके बाद like terms को एक साथ कर लीजिए सारे जो जो like terms है and then solve it तो इसी तरीके से question का पूरा part है ना यह सारे question इसी तरीके से solve हो जाएंगे तो हमें आगे जो part है उनको solve सभी को करने कि जरूरत नहीं method अब का same है अब देखे fourth question देखे fourth question में क्या कहा है what should be added to this to obtain this मतलब हम इसमें क्या add करें कि हमें यह मिल जाए तो हमें यह बोला गया है तो आप देखे इस question को थोड़ा सा ना आप वैसे जोची जैसे आपके पास माना को एक number है 10 आपसे बोला जाए कि 10 मे आप ऐसा क्या add करो कि आपको 12 मिले ठीके इसको इन questions को थोड़ा example से समझना होता है क्योंकि हम इन term में समझ नहीं पाते हैं कि हमें किस term को पहले लिखना है किस term को बाद में लिखना है and then minus करना है तो आप क्या करें हमीशा इन terms को एक example के थूरू समझ यह कि जैसके हम से यह बोला गया था ना कि what should be added to कि इस term में हम क्या add करें to obtain this यह मिले तो ऐज़ा हम समझ रहे हैं कि हम 10 ले रहे हैं कि 10 में क्या add करें आप 12 आ जाए तो आप क्या करते हैं 12 में से 10 को minus कर देते हैं आ जाता है 2 तो हमें पता चल जाता है 2 हमें add करना है तो इस तरीके से इस question को मान करते हैं समझ लेते हैं कि हमें किस में से किस term को क्या करना है minus करना है ताकि हम जो अपने question में उसको क्या कर से easily solve कर सके तो हम लेते हैं हमारे पास यहां पर देखे क्या है 2 x square plus 3 x y क्योंकि इस से पहले लिखेंगे क्योंकि हम इस में से पहले वाले term को minus करना है minus लगाएंगे और दूसरे वाले को क्या करेंगे हम bracket में लिखेंगे यह हो जाएगा हमाई पास उसके बाद एक है माइनस है ब्रेकट के बाहर तो साइन चेंज हो जाएगे सबके 2x2 plus 3xy minus x2 यह plus है तो यह minus xy हो जाएगा यह plus है तो यह minus y2 हो जाएगा उसके बाद like terms को एक साथ कर ली जैसे x square वाले इस जाम x square के साथ लिखिए plus 3xy वाले term को xy के साथ लिखिए और last में बचा minus y square इससे solve करेंगे तो 2 में से 1 minus किया x square 3 में से 1 minus किया 2xy और minus y square तो यह हमारा क्या जाएगा answer आजाएगा देखिए फिर से हम एक बार समस्ते हम से क्या बूला करें था what should be added to x square plus 6y plus y square इसमें क्या 8 करें कि यह मिल जाए for example हमने समझाता कि 10 में हम क्या 8 करें कि हमें 12 मिले तो आप अगर इसे solve करेंगे question को तो आप क्या करेंगे इस 12 में से 10 को क्या करेंगे minus करेंगे तो हमें 2 मिल जाता है वही हमने question किया 10 की जगा आप हमारे पास यह term है 12 की जगा यह term है तो 12 वाले term को पहले लिखना होता है 10 वाले term को बाद में लिख रहे हैं तो इसी तरीके से हमने इस तर्म को पहले लिखा और इस वाले तर्म को बाद में लिखा and then minus कर दिया next question देखिए what should be subtracted from 2a plus 8b plus 10 to get minus 3a plus 7b plus 16 अपके क्या बूलाई कि what should be subtracted from मतलब इस number में आप क्या subtract करें from मतलब इस में से क्या subtract करें to get this यह मिल जाए तो इसे भी हम example कि through समझेंगे जैसे आप मानो हम मानते हैं कि हमने बोला कि हम 5 में ऐसा क्या subtract करें कि हमें 3 मिल जाए हमें यहाँ पर number fill करना है ठीक है कि 5 में हम क्या subtract करें कि हमान जात्री मिल जाए तो आप क्या करते हैं इस 5 में से इस 3 को डारेक्ट क्या कर देते हैं माइनस कर देते हैं तो हम 5 में से 3 माइनस करेंगे तो 2 तो हमें पचल देगा यहां पर 2 सब्ट्राइट करना है तो यही बात है इसे मान लीजे यह 5 और यह 2 क्योंकि हमें इसमें से सब्ट्राइट करना है तो इसमें से सब्ट्रेट करने पर हमें जो मिल रहा है उसे हम 3 मान रहें तो हम क्या करेंगे हमने क्या किया डारेट 5 में से 3 माइनस किया तो इसमें से क्या करेंगे इसको इसमें से माइनस कर देंगे मतलब इसमें से माइनस कर देंगे इसमें से ऐसे हम मान रहे थे 5 इसे मान रहे थे हम, क्या जो मिल रहा था हमें 3 तो 5 में ऐसा क्या सप्टाइट करें के 3 मिल जाए तो हमने डारेट इसमें से माइनस 16 तो 2a और 3a मिलके किता बन गया 5a, 8 में से 7 माइनस करा b और यह माइनस प्लस क्या होगा, माइनस का नमबर बढ़ा है तो यहाँ पर माइनस की 6 आजाएगा, यह हो जाएगा हमारा answer आजाएगा तो अभी भी इस टाइप और questions होगे ना, तो आप as a example लेके ही उनको समझना, easy समझ में आएगा next क्या है, what should be taken away from this to obtain this, मतलब इस में से taken away का मतलब क्या होता है, निकालना इस पूरे terms में, पूरे expression में से क्या निकालने की हमें ये मिल जाए, तो यह बिल्कुल पहली वाली की तरह है, बस language बदल दिया, जैसे आप से बोला जाए, यही कि 5 में से आप क्या निकालो की 3 मिल जाए, निकालने का मतलब और subtract करने का मतलब वही तो है, तो वही तो हो गय ना, तो हम इसमें से फिर इसे direct क्या कर देंगे, minus कर देंगे, तो simple है, बिल्कुल पहले जैसा question बन चुका है, बस आपको क्या करना है, आपको थोड़ी सी language बदल दिया, कि हम इस बार क्या कर दिया, निकालना बोल दिया, पहले बोला गया था, कि हम क्या subtract करें, तो फिर बन गया, कि हमने पहले term लिखा, बाद में इस term को लिखा, minus लगा दिया, उसके बाद बस क्या करना है, bracket open करने का काम है, सबसे पहला bracket open करेंगे, हम, plus 20, आप देखें, minus वाला term, plus में convert हो जाएंगे, सारे, ये भी plus में हो जाएगा, ये है, plus का, तो ये minus का हो जाएगा, और ये plus का 20 है, तो minus का 20 हो जाएगा, उसके बाद देखें, like terms को एक साथ करेंगे, 3x square, फिर है x square, बस, फिर है minus 4y square, और y square का term ये है, plus 4y square, फिर xy वाले term एक साथ करेंगे, minus 6xy, और देखें, plus 20, minus 20, cancel out हो गए, उसके बाद solve करना है, बस, 3 में 1 plus किया, 4x square, minus, plus, minus होता है, ये भी plus, minus, minus होगा, देखें, plus, minus में क्या होता है, जिस term का number बड़ा होता है, उसी का sign आता है, minus बड़ा है, तो minus करना है, sign हो जाएगा, और ये हमारा क्या हो जाएगा, answer हो जाएगा, तो question है, बहुत simple, बस थोड़ा सा क्या करना है, समझना है, next क्या है, from the sum of this and this, subtract this, पहल से, from का मतला में से, subtract करना है, इसे, तो पहले तो आपको क्या करना पड़ेगा, पहले तो आपको इन दोनों का क्या रहना है, sum करना पड़ेगा, तो sum करने के लिए लिख लेते हैं, equation है, 6th का a part, तो 6th के a part के लिए, हम लिखते हैं, क्या equation के according, हमारे पास, 3x minus y, 3x minus y plus 11, और plus करना है, उसमें minus y minus 11, ये नमबर है, ठीक है, तो हमें इन दोनों नमबरों को पहले plus करना है, क्योंकि sum है न, तो plus करिए, तो 3x minus y plus 11, plus करते हैं, तो sign chain नहीं होते, as it is sign रहते हैं, आप देखिए, 3x के साथ, तो कोई भी like time नहीं है, इसको as it is रखी है, ये minus y है, तो minus हो, minus क्या होता है, plus, ये बन जाएंगे minus 2y, ये plus का 11 है, ये minus का 11 है, ये हो जाएंगे, cancel, अब आपको plus करके आगिया, ये, इसमें से आपको subtract करना है, ये number, यही तो बोला गया था, कि इन दोनों के sum में से, मतलब इन दोनों का sum करके, जो number आएगा, उसमें से, इस से subtract करना है, तो पहले ही ये वाला number लिखना है, 3x minus 2y, उसके बाद minus लगा के, ये number लिख देना है, 3x minus y minus 11, अब bracket open करने का काम है सब हो जाएगा, minus 3x minus वाले plus में बदल जाएगे, तो ये दोनों plus में बदल गए, अब देखें, 3x plus का है, यहाँ minus का है, cancel हो जाएगे, minus 2y plus y plus minus minus, तो minus का y plus 11, हमारा ये हो जाएगा, answer हो जाएगा, तो हमने क्या किया था इस question में, इन दोनों को पहले plus किया, क्योंकि हमें sum नि next question क्या है, last आज का, from the sum of this and this, मतलब इन दोनों के sum में से, subtract करना है, the sum of this and this, तो क्या काम है, देखें, यहाँ पर दो बार plus करना है, पहली बार तो इन दोनों को plus करना है, ठीक है, उसके बार हमें इन दोनों को plus करना है, and then subtract करना है, किस में से किस को, जो इसका answer आएगा, उ तो पहला काम क्या है, हमारे पास क्या करने का है, दोनों को प्लस करने का काम है, तो 4x प्लस 3x प्लस 5 माइनस 4x प्लस 3 2x इसको है, इन दोनों को क्या कर देंगे, पहले हम प्लस कर देंगे, तो करते है यहाँ पर 4 है यहाँ पर 5 है यह दोनों like term है तो 4 और 5 मिलके क्या मिनगे 9 यहाँ पर 3x है और यहाँ पर 4x है यह minus का है यह plus का है minus plus क्या हो जाएंगे minus यह हो जाएगा minus x और 2x square के साथ तो कुछ नहीं है तो as it is उताल लिया तो हमने पहले वाले दो term को क्या कर दिया plus कर दिया उसके बाद अगले दो term लिखते हैं वो क्या है 3x square minus 5x फिर plus के लिए तो sign chain नहीं होते है अगले हमारे पस दो term यह है एक यह term था और यह term था इन दोनों को plus कर रहे हैं हम तो 3x square minus x square हो जाएगा 2x square minus 5x plus 2x plus minus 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 3x और 5 क्या बन जाएगा as it is बन जाएगा तो दोनों चीज़ कर लिए हमने इन दोनों को भी plus कर लिया इन दोनों को भी plus कर लिया उसके बाद क्या बोला है from the sum of मतलब इनके sum में से इसे subtract करना है तो पहले इनके जो plus कर करके आया उसे लिखेंगे यानि हम पहले क्या लगाएंगे उसके बाद यह number लिखेंगे और इससे क्या कर देंगे solve कर देंगे इस तरीके से हमारे पास यह काम है क्यों कि हमने इससे से सब्ट्राइट करना है तो जिसमें से सब्ट्राइट करते हैं उसे पहले लिखते हैं अब क्या का में साइन जेंज करते हैं पहले बैकेट ओपन कर ये minus 2x square ये minus का ये plus का हो जाएगा और ये plus का ये minus का हो जाएगा अब देखिए 2x square से 2x square cancel हो जा रहे है 9 में से 5 को minus करेंगे तो 4 आएगा ये minus का x है ये plus का 3x है तो plus minus minus होता है 3 में से 1 minus करेंगे तो 2x हो जाएगा तो आंसे कितना चाहेगा हमारा 4 प्लस 2x अचाहे था question में थोड़ा सा सोचना है थोड़ा सा ध्यान देना है बोला क्या गया था from the sum of 4 प्लस 3x and 5-4x प्लस 2x इसको है तो पहले हमें क्या करना था इन दोनों को प्लस करना था वो हमने कर लिया य सके बाद हमें एक और sum में लेना एई इन दोनों का तो आप इन दोनों को भी प्लस कर लिजी दूसरा काम यह है third and last is काम की आए हमारे पास subscribe करना है किसमे से किसको जो इनको plus कर की आए हमारे पास और जो इनको plus कर की आए है इसको पहले लिखना है, इसे बाद में करना है and then subscribe करना है तो बस थोड़े last के जो questions से उनको थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा और यह exercise complete होती है इसके बाद के exercise next video में पढ़ेंगे तब तक के लिए बाई